एक राष्ट के तौर पर, एक परिवार के तौर पर, आपने, हमने, पुरे देश ने, एक एतियासिक फैसला लिया है, एक ऐसी व्यवस्ता, जिसकी वज़े से, जम्मु कश्मीर और लद्दाक के हमारे भाई बहन, अनेक अधिकारों से वंचित थे, जो उनके विकास में बड़ी बादा थी, वो हम सब के प्रयासों से अब दूर हो गई है, जो सपना सरदार वल्लभाई पटेल का था, बाबा साब अम्बेड कर का था, डॉक्तर शामा पुरसाद मुखर जी का था, अटल जी और करोडो देश भक्तों का था, वो सपना अब पूरा हुआ है, जम्मु कश्मीर और लदाख में एक नए युक की शुरुवात हुई है, अब देश के सभी नागरिकों के हग भी समान है, और दाइत्व भी समान है, मैं जम्मु कश्मीर के लोगों को, लदाख के लोगों को, और प्रतेक देश्वासी को, रदाइपुरवक बहुत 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 बधाई देता हूँ, साथियों, समाज जीवन में कुछ बातें, समाज के साथ इतनी गुल मिल जाती है, कि कई बार उन चीजों का एक प्रकार्चे मन में स्थाही भाव बन जाता है, स्थाही मान दिया जाता है, ये भाव आ जाता है कि कुछ बड़लेगा ही नहीं, बस ऐसे ही चलेगा, आर्टिकल 370 अनुच्छे 370 के साथ भी ऐसा ही हुआ, उसमें जम्बू कश्मीर और रदा के हमारे भाई बेनों की, हमारे बच्चों की, जो हानी हो रही थी, उसकी चर्चा ही नहीं होती थी, हैरानी की बात ये है, कि आप किसी से भी बात करें, तो कोई ये भी नहीं बता पाता था, कि अनुच्छे 370 से, जम्बू कश्मीर के लोगों के जीवन में क्या लाब हुआ, भाई और बेनों, आर्टिकल 370 और 35A ने, जम्बू कश्मीर को अलगावात, आतंकवात, परिवारबात, और व्यवस्थाओं में, बड़े पैमाने पर फैले ब्रस्टाचार के अलावा, कुछ नहीं दिया, इन दोनों अनुच्छेत का, देश के खिलाब, कुछ लोगों की भावनाए भड़काने के लिए, पाकिस्तान द्वारा, एक सस्त्र के तौर पर इस्तमाल किया जा रहा था, इसकी वजह से, पिछले तीन दसक में लगभग, 42,000 निर्दोस्ट लोग, 42,000, यह आंकड़ा, किसी की भी आंख में चांसू ला देता है, 42,000 निर्दोस्ट लोगों को, अपनी जान गवानी पड़ी, जम्मु कश्वीर और लदाग का विकास, उस गती से नहीं हो पाया, जिसका वो हकदार था, अब, विवस्था कि एक कमी दूर होने से, जम्मु कश्वीर, और लदाग के लोगों का वरतमान तो सुद्रेगा ही, उनका भविश भी सुरक्षित होगा, साथियों, हमारे देश में, कोई भी सरकार हो, वो संसद में कानून बना कर, देश की भलाई के लिए काम करती है, किसी भी दल की सरकार हो, किसी भी गटबंदन की सरकार हो, ये कार्य निरंतर चलता रहता है, कानून बनाते समय, संसद में काफी बहाइस होती है, संसद के भार भी बहुत चर्चा होती है, चिंतन मनन होता है, उसकी आवश्रक्ता, उसके प्रभाव को लेकर, गंबीर पक्ष रखे जाते हैं, इस प्रक्रिया से गुजर कर, जो कानून बनता है, वो पूरे देश के लोगों का बढ़ा करता है, लेकिन, कोई कलपना नहीं कर सकता, कि संसद, इतनी बड़ी संख्या में कानून बनाएं, और वो कानून, देश के एक हिस्से में लागू ही ना हो, यहां तक की, पहले की जो सरकारे, एक कानून बना कर, वो हवाई लुटती थी, वो भी ये दावा नहीं कर पाती थी, कि उनका बनाया कानून, जम्मू कश्वीर में भी लागू होगा, जो कानून, देश की पूरी आबादी के लिए बनता था, उसके लाप से, जम्मू कश्वीर के, डेड करोड से जादा लोग, बन्चित रह जाते थे, सोचिये, देश के अन्य राज्यों में, बच्चों को, सिच्षा का अधिकार है, लेकिन, जम्मू कश्वीर के बच्चे, इससे बन्चित थे, क्या गुना है उन बच्चों का, देश के अन्य राज्यों में, बेटियों को जो सारे हक मिलते हैं, वो सारे हक जम्मू कश्वीर की बेटियों को नहीं मिलते थे, देश के अन्य राज्यों में, सफाई करमचारियों के लिए, सफाई करमचारी एक लागू है, लेकिन, जम्मू कश्वीर के सफाई करमचारी, इससे बन्चित थे, उनको ये हक नहीं दिया गया था, देश के अन्य राज्यों में, दलीतों पर अत्याचार रोकने के लिए सक्त कानून लागू है लेकिन जम्मू कश्मीर में ऐसा नहीं था देश के अन्य राज्यों में अल्प संखेकों के हितों की रक्षन के लिए माइनोरिटियक लागू है लेकिन जम्मू कश्मीर में ऐसा नहीं था देश के अन्य राज्यों में मद्दुरों के लिए स्रमुकों के हीतों की रक्षा के लिए minimum wages act लागू है लेकिन जम्मु कश्मीर में काम करने वाले स्रमुकों को ये सिर्फ और सिर्फ कागजों पर ही लटका हुआ मिलता था देश के अन्य राज्यों में चुनाव लड़ते समाए SCST अनुसुति जन्जाती के भाईयों बहनों को आरक्षन का लाब मिलता था लेकिन जम्मु कश्मीर में ऐसा नहीं था साथियों अब आर्टिकल 370 और 35A बीते हुए इतिहास की बात हो जाने के बात उसके नकारात्मक प्रभावों से भी जम्मु कश्मीर जल्द बहार निकलेगा इसका मुझे पुरा विस्वास है भाई और बहनों नई विवस्था में केंद्र सरकार की ये प्राफिता रहेगी कि राज के कर्मचारियों को जिसमें जम्मु कश्मीर की पुलीस भी सामीर है उन सब को दूसरे केंद्र सास्रीत प्रदेश के कर्मचारियों और वहां की पुलीस के बराबर की सुविधाएं मिलें अभी केंद्र सास्रीत प्रदेशों में अनेक ऐसी वित्तिय सुविधायें जैसे LTC, House Rent Allowance, बच्चों की शिक्षा के लिए Education Allowance, Health Scheme, जैसे अनेक सुविधायें दी जाती हैं, जीन में से अधिकाउस जम्मू कश्मीर के करमचारियों को, पुलीस परिवारों को नहीं मिलती हैं, ऐसी सुविधायें महया कराई जाएगी, जल्द ही जम्मू कश्मीर के करमचारियों को, पुलीसों को, उनके परिवार जनों को, ये सुविधायें महया कराई जाएगी, साथियों बहुत जल्द ही, जम्मू कश्मीर और लदाख में, सभी केंद्रिये और राज्य के, रिक्त पदों को भरने की प्रक्रिया शुरू की जाएगी, इससे स्थानिय नवजवानों को, रोजगार के परियाप्त आवसर उपलब्द होंगे, साथ ही, केंद्र सरकार की पब्लिक सेक्टर युनिट्स, और प्रावेट सेक्टर की बड़ी कम्पनियों को भी, रोजगार के नए अवसर उपलब्द कराने के लिए प्रोजवाहित किया जाएगा, इसके अलावा, सेना और अर्दस सैनिक बलों द्वारा, स्थानिय युवाओं की भरती के लिए, रेलियों का आयोजन किया जाएगा, सरकार द्वारा, परदान, मंत्री, स्कॉलर्शिप, युजना का भी, विस्तार किया जाएगा, ताकि जादा से जादा विद्यार्थियों को, इसका लाव मिल सके, जम्मु कश्मीर में, राजस्व घाटा भी बहुत जादा है, एक प्रकार से राजस्व घाटा बड़ी चिंता का विश्य होता है, केंद्र सरकार, ये भी सुनिश्चित करेगी, कि इसके प्रभाव को कम किया जाए, बाई और बेहनों, केंद्र सरकार ने अनुच्छे तिन सो हटाने के साथ ही, अभी कुछ कालखन के लिए, और मैं बताता हूँ, कुछ कालखन के लिए, जम्मु कश्मीर को सीधे केंद्र सरकार के शाचन में रखने का फैसला, बहुत सोच समझ कर लिया है, इसके पीछे की बज़े समझना भी आपके लिए महत्पूर्ण है, जब से वहाँ गवर्नर रूल लगा है, जम्मु कश्मीर का प्रसासन सीधे केंद्र सरकार के संपर्क में है, इसकी बज़े से बीते कुछ महिनों में वहाँ गुड गवर्नंस और डेवलप्मेंट का और बहतर प्रभाव जमीन पर दिखाई देने लगा है, जो योजना हैं, पहले सिर्फ कागजों में रह गई थी, उन्हें अब जमीन पे उतारा जा रहा है, दस्रकों से लटके हुए प्रोजेक्ट को नई गती मिल रही है, हमने जम्मू कश्मीर प्रसाचन में एक नई कार्य संस्कृति लाने, पारदर्शिता लाने का भर्षक प्रयास किया है, इसका नतीजा है कि IIT, IIM, AIMS हो, तबाम साथ-साथ इरिगेशन प्रोजेक्ट हो, पावर प्रोजेक्ट हो, या फिर करप्शन ब्यूरो, एंटी करप्शन ब्यूरो, इन सब के काम में तेजी आई है, इसके अलावा, वहां कनेक्टिविटी से जुड़े प्रोजेक्ट हो, सडकों हो, और नई रेल लाइनों का काम हो, एरपोर्ड का आधुनी करण हो, सभी को तेज गती से आगे बढ़ाया जा रहा है, साथियों, हमारे देश का, लोग तंत्र इतना मजबूत है, लेकिन आप ये जानकर चौक जाएंगे, कि जमू कश्मीर में दसकों से हजारों लाखों की संख्या में ऐसे भाईबें रहते हैं, जिने लोग सभा के चुनाओं में उसमें तो वोट डालने का अधिकार था, लेकिन वो विदान सभा और वहां की पंचायत, या वहां की नगरपाली का, या महां की महानगरपाली का, न वो चुनाओं में मद्दान कर सकते थे, न चुनाओं लड़ सकते थे, ये वो लोग हैं जो 1947 में बट्वारे के बाद पाकिस्तान से भारत आये थे हिंदुस्तान के अरण राज्यों में उनको समधिकार है अकेले जम्मू कश्मीर में नहीं है क्या इन लोगों के साथ अंध्याएं ऐसे ही चलता रहता साथियों जम्मू कश्मीर के अपने भाईयों भेहनों को मैं एक महत्वपुन बात और स्पस्ट करना चाहता हूँ आपका जनप्रतिनिधी आपके द्वारा ही चुना जाएगा आपके बिच से ही आएगा जैसे पहले M.A.L.E. होते थे वैसे ही M.A.L.E. आगे भी होगे जैसे पहले कैबिनेट होती थी मंत्री परिशद होती थी वैसे ही मंत्री परिशद आगे भी होगी जैसे पहले आपके C.M. होते थे वैसे ही आगे भी आपके मुख्यमंत्री होगे आपके C.M. होगे साथियों मुझे पूरा विस्वास है इस नई व्यवस्था के तहट हम सब मिलकर आतंगवाद अलगावाद से जम्मु कश्मीर को मुक्त कराएंगे जब दर्ती का स्वर्ग हमारा जम्मु कश्मीर फिर एक बार विकास की नई उचाईयों को पार करके पूरे विश्व को आकरसित करने लगेगा नागरीकों के जीवन में इज अफ लिविंग बड़ेगी नागरीकों को जो उनके हक का मिलना चाहिए वो बे रोग टोग मिलने लगएगा शासन प्रसासन की सारी विवस्ता जन हित कारियों को तेजी से आगे बढ़ाएगी तो मैं नहीं मानता कि केंदर सासीत प्रदेश यूनियन टेरिटरी की विवस्ता जम्मू कश्मीर के अंदर चलाए रखने की ज़रुद पड़ेगी हाँ लदाख में वो बनी रहेगी भाई और बहनों हम सभी चाहते हैं कि आने वाले समय में जम्मू कश्मीर विदान साभा के चुनाव हो नई सरकार बने नए तेजस्वी उरजवान नवजवान एमेले बने मंत्री बने मुख्यमंत्री बने मैं जम्मू कश्मीर के लोगों को भरोजा देता हूँ कि आपको बहुत इमानदारी के साथ पूरे पारदर्शी बातावरण में आपके अपने प्रतिनिदी चुनने का अवसर तुनंद मिलेगा जैसे बीते दिनों पंचायत के चुनाव पारदर्शीता के साथ संपन्न कराए गए वैसे ही जम्मू कश्मीर विदान सहपा के भी चुनाव होंगे मैं राज के गवनर से भी आगर करूंगा कि ब्लॉग डेवलप्मेंट काउंसिल का गठान जो पिछले दो तिन दसकों से लंबित है उसे पुरा करने का काम भी जल्द से जल्द किया जाए साथियों ये मेरा खूद का अनुभव है कि चार पाँच महेने पहले जम्मू कश्मीर और लदाक के पंचायत चुनावों में जो लोग चुन कर आए वे बहुत बहतरीन काम कर रहे हैं वे अभी नंदन के अधिकारी हैं कुछ महिनों पहले जब मैं स्रीनगर गया था तो वहां मेरी उनसे लंबी मुलाकात भी हुई थी जब वो यहां दिली आये थे मेरे घर पर आये थे मैं उनसे काफी देर तक बात की थी पंचायत के इन साथियों की वज़े से चुने हुए पंचायत के पंच और प्रधान के वज़े से जम्मु कश्मिर में बिते दिनों ग्रामेंड स्तर पर बहुत तेजी से काम हुआ है हर गर बिज़नी पहुँचाने का काम हो या फिर राज्य को ओपन डेफिकेशन फ्री ओडिये बनाना हो इसमें पंचायत के प्रतिनीद्यों की बहुत बड़ी भुमिका रही है उसमें भी महिला पंच जो चुन करके आई है उन बहनों ने तो कमाल करके दिया है मुझे पुरा विश्वास है कि आप अनुछे 370 हटने के बाद जब इन पंचायत सदश्यों को नई विवस्ता में काम करने का मोका मिलेगा तो वो कमाल कर देंगे कि मैंने देखा है और मेरा विश्वास है मुझे पुरा विश्वास है कि जम्मु कश्मीर की जनता अलगाव वाद को परास करके नई आशाओं के साथ नई उर्जा के साथ नई सपनों के साथ आगे बड़ेगी मुझे पूरा विश्वास है कि जम्मु कश्मीर की जनता गुड गवननस और पार दर्सिता के वातावरान में नई उत्सा के साथ अपने लक्षों को प्राप्त करेगी साथियों दसकों के परिवारबाद ने जम्मु कश्मीर के मेरे युवाओं को नेत्रुत्व का अउसर ही नहीं दिया अम मेरे युवाओं जम्मु कश्मीर के विकास का नेत्रुत्व करेंगे और उसे नई उचाईयों पर ले जाएंगे मैं जम्मु कश्मीर और लदाख के नवजवानों वहाँ के मेहन बैटियों से विशे साग्रा करूंगा कि अपने खेत्र के विकास की कमान आगे आएए खुद समालिये साथियों जम्मु कश्मीर और लदाख में दुनिया का सबसे बड़ा टूरिस्ट डेस्नेशन बनने की ख्षमता है इसके लिए जो बातावान चाहिए शासन प्रसासन में जो बढ़लाव चाहिए वो किये जा रहे हैं लेकिन मुझे इस में हर देश वासी का साथ चाहिए हर हिंदुस्तानी का साथ चाहिए एक जमाना था जब बॉलीवूर की फिल्मों की शुटिंग के लिए कश्मीर पसंदिता जगा थी उस दौरान शाहिद ही कोई फिल्म बनती हो जिसकी कश्मीर में शुटिंग न होती हो अब जम्मु कश्मीर में स्थित्या सामान्य होंगी तो देश ही नहीं दुनिया भर के लोग वहाँ फिल्मों की शुटिंग करने आएंगे हर फिल्म अपने साथ कश्मीर के लोगों के लिए रोजगार के नए अनेक आउसर भी लेकर आएगी मैं हिंदी फिल्म इंड़स्ट्री तेलूगो फिल्म इंड़स्ट्री और तमिल फिल्म इंड़स्ट्री और इससे जुड़े से लोगों से आगरा करूँगा कि जम्मु कश्मीर और लदाक में निवेस के बारे में फिल्म की सुटिंग से लेकर थीटर और अन्य साधनों के स्थापणा के बारे में जरूर सोंचे उसको प्रात्विक्ता दे जो टेक्नोलोजी के दुनिया से जुड़े लोग हैं चाहे वो प्रशासन में हो और फिर प्रावेट सेक्टर में उनसे भी मेरा आग्रह है कि अपनी नीतियों में अपने फैसलों में इस बात को प्रात्विक्ता दे कि जम्मू किश्मीर में कैसे टेक्नोलोजी का विस्तार किया जाए वहां के नवजवान तेजस्वी हैं होजस्वी हैं अंग्रेजी भाषा के साथ जुड़े हुए हैं जब वहां डीजिटल कम्मूनिकेशन को ताकत मिलेगी जब वहां बीपियो सेंटर कॉमन सर्विन सर्विस सेंटर बढ़ेंगे जितना ज्यादा टेक्नोलोजी का विस्ता नहीं जम्मू कश्मीर के हमारे भाई बहनों का जीवन आसान होगा उनकी आजिविका और रोजी रोटी कमाने के अवसर बढ़ेंगे साथियों सरकार ने जो फैसला लिया है वो जम्मू कश्मीर और लदाक के उन नवजवानों को भी मदद करेगा जो स्पोर्स की दुनिया में आगे बढ़ना चाहते हैं नई स्पोर्स एकडेमिश नए स्पोर्स टेडियम साइन्टिफिक एनवार्मेंट में ट्रेनिंग उन्हें दुनिया में अपना टैलेंट दिखाने में मदद करेगी और कश्मीर का बच्चा खेल के मैधान में दुनिया के अंदर हिंदुस्त का नाम रोशन करेगा ये ताकत वहां पड़ी है साथियों जम्मू कश्मीर के केसर का रंग हो या कहवा का स्वाद सेव का मीठा पन हो या खुबानी का रसिला पन कश्मीरी शाल हो या फिर कलाकृतियां लद्दा के और्गनिक प्रोड़क्ट हो या हर्बल मेडिसिन इसका प्रसार दुनिया भर में किये जाने की जरुवत है मैं आपको एक उदाहन देता हूँ लदाख में सोलो नाम का इत पौधा पाये जाता है जानकारों का कहना है कि पौधा हाई एल्टिटूर पर रहने वाले लोगों के लिए बर्फिली पाड़ियों पर तैनात सुरक्षा बलों के लिए ये संजिवनी का काम करता है कम अक्सिजन वाली जगह पर सरीर के इम्यून सिस्टीम को समाले रखने में इसकी बहुत बड़ी भूमिका है सोचिए ऐसी अदभूत चीज दुनिया भर में बिकनी चाहिए कि नहीं बिकनी चाहिए कौन हिंदुस्तानी नहीं चाहेगा और साथियों मैंनो तो सिर्फ एक काही नाम लिया है ऐसे अंगिनत पहुदे हर्बल पोड़क्ट जमू कश्वीर और लदाक में बिकरे पड़े हैं उनकी पहचान होगी उनकी बिकरी होगी तो इसका बहुत बड़ा लाब वहां के लोगों को मिलेगा विशेश कर वहां के किसानों को मिलेगा इसलिए मैं देश के उद्देमियों को एक्सपोर्ट से जुड़े लोगों से फूर्ड प्रोसेसिंग सेक्टर से जुड़े लोगों से आगरा करूंगा कि जम्मू किश्वीर और लदाक के स्थानिय प्रोडस को दुनिया भर में पहुचाने के लिए आगया है साथियों यूनियन टेरिटरी बन जाने के बाद अब लदाक के लोगों का विकास भारत सरकार की स्वाभावी जिम्मेदारी बनता है स्थानिय प्रतिनीदियों लदाक और करगिल की डेवलप्मेंट काउंसिल के सहयोग से केंद्र सरकार विकास की तमाम योजनाओं का लाप अब और तेजी से पहुँचाएगी लदाक में स्पिरिचल टूरिजम एडवेंचर टूरिजम और इको टूरिजम का सबसे बड़ा केंद्र बनने की ख्रमता है इतना ही नहीं सोलर पावर जन्रेशन का भी लदाक बहुत बड़ा केंद्र बन सकता है सोलर रेडियेशन में हिंदुस्तान में लदाक की धर्ती अबवल नमबर पे है अब वहां के सामर्थका उचित इस्तवाल होगा और बिना भेजभाव विकास के लिए नए अवसर बनेंगे अब लदाक के नवजवानों की इनोवेटिव स्पिरिट को बढ़ावा मिलेगा उन्हें अच्छी सिख्षा के लिए बहतर संस्थान मिलेगे वहां के लोगों को अच्छे अस्पताल मिलेंगे इंफास्ट्रेक्चर का और तेजी से आधिनी करन होगा साथियों लोग कंत्र में ये भी बहुत स्वाभावित है कि कुछ लोग इस फैसले के पक्षमे हैं और कुछ को इस पर मद्भेद हैं मैं उनके मद्भेद का भी सम्मान करता हूँ और उनके आपतियों का भी इस पर जो बहस हो रही है उसका केंद्र सरकार जवाब भी दे रही है समाधान करने का प्रयाद भी कर रही है और ये हमारा लोग कंत्रिक दाइत्व है लेकिन मेरा उनसे आगर है कि वो देश हित को सर्वोपर ही रखते हुए ब्यहवार करें और जम्मु किश्मीर लदाक उसको नई दिशार देने में सरकार की मदद करे देश की मदद करे देश की भावनाओं का आदर करे संसद में किसने मददान किया किसने नहीं किया किसने समर्थन दिया किसने नहीं दिया इससे आगे बढ़कर अब हमें जम्मु कश्मीर लदा के हीत में मिल करके एज जूट हो करके काम करना है मैं हर देश वासी को ये भी कहना चाहता हूं कि जम्मु कश्मीर और लदा के लोगों की चिंता ये हम सब की चिंता है 130 करोर नागरिकों की चिंता है उनके सुख दुख, उनकी तकलीप से हम अलग नहीं हैं, अलग हो नहीं सकते हैं अनुछे 370 से मुक्ती एक सच्चाई है लेकिन सच्चाई ये भी है, इस समय एहतिहास, एहतियात के तौर पर कुछ कदम उठाने की जुरूत थी उन कदमों की कारण, जो भी परोशानी हो रही है उसका मुकाबला भी वहीं के लोग कर रहे हैं और वो भी सहयोग देकर के कर रहे हैं कुछ मुठी भर लोग जो वहाँ हाराज बिगारना चाहते हैं उन्हें धैरिय पुर्वक जवाब भी वहाँ के ही हमारे भाई भेहन दे रहे हैं हमें ये भी नहीं बुलना चाहिए कि आतंकवाद और अलगावाद को बढ़ावा देने की पाकिस्तानी साजीसों के विरोध में जम्मु किश्मीर के ही देशभक्त लोग डट करके खड़े हुए हैं भारतिय समिधान पर विश्वास करने वाले हमारी ये सभी भाई बहन अच्छा जीवन जीने के अधिकारी हैं उनके सपनों को साकार करने के लिए उनको मोका मिले ये उनका हक है हमें उन सब पर गर्व है मैं आज जम्मु कश्मीर के इन साथियों को बरोसा देता हूँ कि दीरे दीरे हालात सामान ने हो जाएंगे और उनकी परेशानी भी कम होती चली जाएगी साथियों इद का मुबारक ते उहार भी नद्दी की है इद के लिए मेरी और से आप सभी को बहुत बहुत शुप कामना है सरकार इस बात का ध्यान रख रही है कि जम्मु कश्मीर में इद मनाने में लोगों को कोई परेशानी ना हो हमारे जो साथि जम्मु कश्मीर से बहार रहते हैं और इद पर अपने घर वापत जाना चाहते हैं उनको भी सरकार हर संभव मदद कर रही हैं साथियों आज इस अवसर पर मैं जम्मु कश्मीर के लोगों की सुरक्षा में तैनात अपने सुरक्षा बलों के साथियों का भी आभार व्यक्त करता हूँ प्रसासन से जुड़े सभी लोग राज के सभी कर्मचारी और जम्मु कश्मीर पुलीस जिस तरह से स्थीतियों को समाल रही हैं वो सचमुच में बहुत बहुत प्रसंसनिया हैं आपके इस परिश्रम ने मेरा इविश्वास और बढ़ाया है कि बढ़लाव हो सकता है लोगों का भला हो सकता है भाई और बहनों जम्मु कश्मीर हमारे देश का मुकोट है हम बच्पन से सुनते आए हैं गर्व करते आए हैं इसकी रक्षा के लिए जम्मु कश्मीर के अनेकों बीर बेटे बेटियों ने अपना बलिदान दिया है अपना जीवन दाव पर लगाया है पूंच जिले के मौलवी गुलाम दीन जिनोंने 65 की लड़ाई में पाकिस्तानी गुस्पेठियों के बारे में भारतिय सेना को बताया था उन्हें असोग चक्र से सम्मानित किया गया था लदाक के कर्णल सोनम वांचुंग जिनोंने कारगीर के लड़ाई में दुश्मन को धूल चटा दी थी उन्हें महवी चक्र दिया गया था राजोरी की रुक्साना काउसर जिनोंने एक बड़े आतंकी को मार गिराया था उन्हें भी किर्टी चक्र से सम्मानित किया गया था पूँच के सहीद औरंगे जिनकी पिसले बर्ष आतंकियोंने हत्या कर दी थी और जिनके दोनों भाई अब सेना में भरती होकर देश की सेवा कर रहे हैं ऐसे वीर बेटे बेटियों के लिस्ट बहात लंबी है आतंकियों से लड़ते विए जम्मू कश्पीर पुलीस के अनेक जमान और अपसर भी शहीद हुए है निर्दोस नागरिक भी मारे गए हैं देश के अन्य भूभार से भी हजारों लोगों को हमने खोया है इन सभी का सपना रहा है एक शान्त सुरक्षीत समरद जम्मू कश्पीर बना लेगा उनके सपनों को हमें मिलकर पुरा करना है साथियों ये फैसला जम्मू कश्पीर और लदा के साथ ही पूरे भारत की आर्थिक प्रगती में सहियोग करेगा जब दुनिया के इस महत्वपों भुभाग में शान्ती और खुशाली आएगी तो स्वाभावी कुरुप से विश्व सान्ती के प्रयासों को भी मजबूती मिलेगी मैं जम्मू कश्पीर के अपने भाईयों और भेनों से लदाग के अपने भाईयों और भेनों से आवान करता हूँ आईए हम सम्मिल कर दुनिया को दिखा दें एक शेत्र के लोगों का सावर्थ कितना ज़्यादा है यहां के लोगों का होसला उनका जजबा कितना ज़्यादा है आईए हम सम्मिल कर नए भारत के साथ अम नए जम्मू कश्पीर और नए लदाग का भी निर्मान करें बहुत बहुत धन्यवार झाल